Hey guys welcome back to my channel TechPandaWeb और मैं हूं आपका दोस्त राना। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा तत्काल फॉर्म के बारे में। काउंटर से अगर आप Tatkal ticket लेना चाहते हैं तो किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना होता है और किस टाइप का फॉर्म होता है और कौन कौन सी आईडी की ज़रूरत होती है, एक साथ कितने लोग तत्काल फॉर्म भर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को इस रेड बटन पर क्लिक करके और साथ में बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये मेरे पास तत्काल का फॉर्म है जो आप काउंटर से जब टिकट लेते हैं तो ये आपको फॉर्म फिल करना होता है। फॉर्म इस टाइप का होता है, आप देख सकते हैं ये ये पूरा फॉर्म है, इसे आपको फिल करके काउंटर पे देना होता है और उसके बाद आप Tatkal ticket ले सकते हैं। Tatkal ticket की जो टाइमिंग है इसकी वीडियो मैंने अलग से बना रखी है, ऊपर आई बटन पे लिंक दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं Tatkal ticket की टाइमिंग के बारे में। तो चलिए इसको भरना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मेरे पास जो फॉर्म है वो है उत्तर railway का फॉर्म, केवल तत्काल के लिए ही है ये। आरक्षण रद्दकरण मांग पत्र। सबसे पहले जो ऑप्शन है, यदि आप डॉक्टर हैं तो कृपया खाने में सही का निशान लगाएं। अगर आप डॉक्टर हैं तो कभी-कभी क्या होता है ट्रैवल के टाइम में जो लोगों को ज़रूरत पड़ जाती है तो उस टाइम ये काम आता है, तो आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं यहाँ पे ये टिक। दूसरा, यदि आप अपग्रेडेशन योजना का लाभ प्राप्त नहीं करना चाहते हैं तो बॉक्स में ना लिख दें यहाँ पे। और जो थर्ड ऑप्शन है, यदि आपके साथ परिवार या समूह में यात्रा कर रहे हैं तो यहाँ पे आप ज़रूर बताएं कि आप परिवार या समूह में यात्रा कर रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे गाड़ी संख्या और नाम, आप गाड़ी का नाम भी यहाँ पे डाल सकते हैं और संख्या भी। यहाँ पे हम लोग डालेंगे पुरुषोत्तम ट्रेन के लिए टिकट बुकिंग करनी है मुझे, तो यहाँ पे मैं पुरुषोत्तम ट्रेन यहाँ पे डाल देता हूँ। इस गाड़ी की संख्या भी आप डाल सकते हैं केवल नाम की जगह पे वन टू एट ज़ीरो टू। तो यहाँ पे नाम मुझे पता है तो यहाँ पे मैं नाम डाल देता हूँ। यात्रा की तारीख, Tatkal ticket हम एक दिन पहले बुक करते हैं तो आज दो तारीख है, मैं तीन तारीख यहाँ पे डालूंगा क्योंकि तीन को मुझे ट्रैवल करना है और दो तारीख को मैं यहाँ पे मैं टिकट बुक कर रहा हूँ। इसके नीचे दिया गया है श्रेणी, आप स्लीपर या थर्ड एसी या सेकंड एसी में ट्रैवल करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं स्लीपर डाल दूंगा, यहाँ पे स्लीपर लिख दूंगा, स्लीपर की टिकट मुझे चाहिए तो यहाँ पे मैं स्लीपर डाल दे रहा हूँ। इसके बाद है कि आपके पास सीटों की संख्या कितनी है, दो लोग ट्रैवल कर रहे हैं, चार लोग कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं दो लोगों के लिए टिकट बुक कर रहा हूँ तो दो यहाँ पे डाल देता हूँ। यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं, Tatkal ticket आप जो बुक करते हैं एक साथ चार लोगों की टिकट आप बुक कर सकते हैं तत्काल में। इसके बाद है कि आप कहाँ से कहाँ तक ट्रैवल कर रहे हैं, यहाँ पे आपको स्टेशन नाम डालना होता है, जैसे नई दिल्ली से मैं ट्रैवल कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं नई दिल्ली डाल दूंगा, नई दिल्ली से जहाँ तक आपको ट्रैवल करना है। तो यहाँ पे मैं ट्रैवल कर रहा हूँ पुरी तक, तो यहाँ पे मैं पुरी डाल दूंगा कौन से स्टेशन।
इसके जस्ट नीचे आप देख सकते हैं यात्रा आरंभ करने का स्टेशन, मतलब आप कौन से स्टेशन से ट्रैवल करना चाहते हैं। जैसे कि कभी-कभी होता है हम टिकट कहीं और से बुक करते हैं और बोर्डिंग स्टेशन का जो ऑप्शन है ये वही ऑप्शन है बोर्डिंग स्टेशन का। तो बोर्डिंग स्टेशन मुझे सेम स्टेशन है नई दिल्ली, तो यहाँ पे मैं सेम यहाँ पे नई दिल्ली डाल दूंगा। नई दिल्ली के बाद आप कहाँ तक ट्रैवल करना चाहते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि मैंने पुरी तक टिकट यहाँ पे अवेलेबल था तो पुरी तक ले लिया, लेकिन बीच में ही मुझे उतरना, तो यहाँ पे ये भी ऑप्शन है, आप यहाँ पे डाल सकते हैं कहाँ तक के लिए। लेकिन यहाँ पे मैं पुरी तक ही जा रहा हूँ तो यहाँ पे मैं पुरी ही डालूंगा। इसके बाद आपको क्या करना है कि जस्ट यहाँ पे नीचे कॉलम दिया गया है यात्रियों का नाम, तो यहाँ पे आपको पूरा नाम डालना है। जैसे कि मैं ट्रैवल करने वाला हूँ, मेरा नाम प्रदीप कुमार राणा, तो यहाँ पे मैं प्रदीप अपना नाम डाल दूंगा, प्रदीप राणा। जो आपके आईडी में है वही आपको नाम यहाँ पे डालना है। इसके नीचे मेरे साथ प्रीतम कुमार राणा, तो यहाँ पे मैं नाम डाल दूंगा प्रीतम राणा। इसके जस्ट जो बाद में कॉलम है वो पुरुष और स्त्री, तो यहाँ पे आप पुरुष यहाँ पे डाल दीजिए। अगर आप फीमेल के लिए बुकिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे स्त्री डाल दीजिए। आयु यहाँ पे 28 फर्स्ट के लिए जो आयु आपकी है वो आप यहाँ पे फिल कर दीजिए 31 31। इसके जस्ट बाद जो कॉलम दिया गया है इसमें दिया गया है कि यदि आप लोअर बर्थ चाहते हैं, अपर चाहते हैं साइड, तो यहाँ पे आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। साथ में खाने के लिए भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि ट्रेन राजधानी और शताब्दी है तो यहाँ पे शताब्दी में आप खाने के लिए भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, तो उसका कॉस्ट आपको इसी में इंक्लूड कर दिया जाएगा। इसके बाद अगर आपके साथ कोई 5 साल से कम आयु के बच्चे हैं तो आपको उनका नाम यहाँ पे डालना होगा। दो ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे आप डाल सकते हैं। 5 साल तक के लिए, 5 साल से कम आयु के बच्चे के लिए आपको यहाँ पे डालना होगा। सेम आपको यहाँ पे ये फॉर्म भरना पड़ेगा जैसे आपने ये ऊपर भरा है, और इसकी टिकट नहीं लगेगी, लेकिन आपको यहाँ पे दर्शाना होगा, बताना होगा। इसके जस्ट नीचे आप देख सकते हैं एक और कॉलम है, आगे की वापसी यात्रा का विवरण। अगर आप सेम ट्रेन में वापसी टिकट भी चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ये फॉर्म भरना पड़ेगा। जैसे कि आपने यहाँ भरा था ट्रेन की डिटेल, वैसे ही आपको यहाँ पे भी ट्रेन की डिटेल भरनी पड़ेगी। गाड़ी संख्या और नाम और जो भी स्टेशन, बोर्डिंग स्टेशन है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे भरनी होती है। लेकिन हमें यात्रा नहीं करनी है वापसी, तो हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना। आवेदक का नाम आपको यहाँ पे भरना होता है। मैं यहाँ पे फॉर्म भरने गया हूँ तो यहाँ पे मैं अपना नाम डाल दूंगा, प्रदीप राणा। आपको यहाँ पे अपना नाम डालना होता है जब आप काउंटर पे फॉर्म सबमिट करते हैं। उसके नीचे पूरा पता आपको डालना होगा। जैसे कि यहाँ पे रांची, मेरा पूरा पता रांची है, और रांची और झारखंड, स्टेट झारखंड पड़ता है, तो यहाँ पे मैं झारखंड डाल दूंगा। तो ये मेरा पूरा पता हो गया। आप और भी डिटेल में अपना पूरा पता डालना चाहते हैं। पहचान पत्र, आपके पास एक पहचान पत्र होना चाहिए जब आप टिकट बुक करने के लिए जाते हैं। तो यहाँ पे आधार कार्ड मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ कि आधार कार्ड।
आधार कार्ड मेरे पास है तो यहाँ पे मैंने बता दिया आधार कार्ड है। पहचान पत्र संख्या आप यहाँ पे डाल दीजिए। जो आपकी आईडी पे नंबर है वो आईडी आपको यहाँ पे डालनी होगी, जो भी नंबर आपके पास है आईडी में। टेलीफोन नंबर आपके पास है, टेलीफोन नंबर डालिए, लेकिन यहाँ पे मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दूंगा ट्रिपल नाइन ज़ीरो और उसके आगे का मेरे इंस्टा पे दिया है, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं TechPandaWeb में। तारीख आज की तारीख है, मैं आज बुक कर रहा हूँ काउंटर पे, दो तारीख डालूंगा। Tatkal ticket एक दिन पहले बुकिंग करनी होती है हमें तो, और समय जब मैं फॉर्म यहाँ पे सबमिट करूँगा तो उसका समय ये आपको फॉर्म में करना होता है। उसके नीचे यहाँ पे आवेदक प्रतिनिधि के हस्ताक्षर आपको चाहिए, तो यहाँ पे आपको साइन भी करना होता है, आप यहाँ पे साइन कर दीजिए। इसके नीचे केवल सरकारी प्रयोग के लिए, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, बस आपको यही फॉर्म भरना होता है। कितने लोग हैं, एक साथ चार लोग टिकट बुक कर सकते हैं Tatkal ticket में, और आपको एक दिन पहले करना होता है। एसी के लिए दस बजे सुबह काउंटर खुलता है और स्लीपर के लिए सुबह के ग्यारह बजे। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे जितने लोग ट्रैवल करने वाले हैं, चार लोग, चारों का नाम आपको देना होता है। यहाँ पे डिटेल डालनी होती है, एज डालनी होती है, यहाँ पे कोई ऑप्शन है तो वो ऑप्शन। साथ में अगर आपके साथ कोई बच्चा है पाँच साल से कम उम्र का तो आपको उसकी डिटेल यहाँ पे डालनी होती है। आप सेम ट्रेन से वापसी करना चाहते हैं या दूसरे ट्रेन से तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं डिटेल, लेकिन मुझे वापसी नहीं करनी है। उसके बाद आवेदक का जो फॉर्म टिकट लेने गया है उसका नाम, डिटेल, एड्रेस, कौन सी डेट के लिए, और यहाँ पे नंबर, ये सारी चीज़ें, नीचे साइन, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में डालनी होती है। कुछ फॉर्म में आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे कि जो नोट निर्देश, एक आरक्षण फॉर्म पर अधिकतम चार यात्री ही वैध हैं। आरक्षण प्राप्त करने हेतु स्वयं सताब, एक आपको पहचान पत्र भी चाहिए। जब आप टिकट लेने जाएंगे काउंटर से तो आपको एक पहचान पत्र भी चाहिए। जब आप ग्रुप में ट्रैवल कर रहे हैं तो सबके पास अपनी खुद की आईडी होनी चाहिए, तभी आप ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फैमिली में ट्रैवल कर रहे हैं तो किसी एक की भी आईडी वहाँ पे वैलिड मानी जाएगी। लेकिन अगर आप ग्रुप में दोस्तों के साथ ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको सबको अलग-अलग आईडी ही कैरी करनी चाहिए। तो ये चीज़ें आप ध्यान दीजिएगा जब आप Tatkal ticket बुक करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों ने देखा Tatkal ticket बुक करने का प्रोसेस क्या है, काउंटर से किस तरीके से Tatkal ticket बुक कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें जरूरी होती है, किस टाइप से फॉर्म भरना होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.